दोस्तों कैसे हैं आप लोग आईए स्वागत है आपका इरा इस्टिटूट के यूटूब चैनल पर और आज हम बात करेंगे फीफा ने की फीफा ने क्या किया था थर्ड पार्टी इंटर्फेरिंस के कारण हमारे AIFF पर All India Football Federation के उपर क्या किया था प्रतिबंद लगा दिया अपसे कुछा जा सकता है तो आखिर प्रतिबंद क्यों लगाया गया था और प्रतिबंद अब हटा लिया गया है प्रतिबंद इसलिए लगाया गया था क्योंकि हमारे हाइए कोट और सुप्रीम कोट दोनों ने एक कमेटी बनाने की बात कई थी जो AIFF को आपरेट करेगी और फीफा के according ये third party interference है, that's why उन्होंने क्या किया था, AIFF पर क्या किया था, प्रतिबंद लगा दिया था, और अब फीफा ने क्योंकि Supreme Court ने वो committee dissolve कर दी है, अब re-election की बात कही गई है, इसलिए फीफा ने तत्काल प्रभाव से immediately फीफा के फीफा ने AIFF के उपर से प्रतिब हटा लिया है, आएए, डेटेल में जानते हैं फीफा को, अगली बात ये है कि All India, अंतरराष्टी फुटबॉल निकाय, फीफा ने third party interference के कारण अखल भारते फुटबॉल महासंग AIFF, All India Football Federation को प्रतिबंद कर दिया था, ठीक है, जो मैंने आपको बता दिया, अगली बात ये है कि पिछले दिनों फुटबॉल निकाय, फीफा ने भारत में फुटबॉल के सीर्स प्रसासनिक संगठन AIFF प्रतिबंद लगाया, इन प्रतिबंद का अर्थ था कि भारत में कोई राष्ट इस्तरी टीम भी अंतरराष्टी फुटबॉल में इस्चा नहीं ले सकती, बात क कंटेक्स्ट क्या था, हमारे यहां ऑक्टूबर के अंदर, अंदर 17 गुवमेंस फुटबॉल वर्ल्ड कप और्गनाइजड होना है, और अगर फीफा हमें क्या करता है, ध्यान रखे का निलंबित कर देता है, तो क्या होगा सस्पेंड कर देता है, तो हमारे यहां फीफा प्ल्ड कप था, आयोजन नहीं हो सकता था, अब क्योंकि क्या हुआ है, सस्पेंशन वापस ले लिया है, फीफा ने, इसलिए अब क्या है, जो भी सेंक्शन लगाए थे, वापस ले लिया गया है, इसलिए अंदर 17 फुटबॉल वर्ल कप अब इंडिया के अंदर होगा, ब बताने से पहले आपको मैं AIFF के बारे में बता देता हूँ, इस्टेबलेशन 1937 और इंडिपेंडेंट बॉड़ी के रूप में वर्केंग स्टार्ट की थी, 1948 में इसलिए फीफा की इसको माननेता मिली, हेटक्वाटर एजन नई दिल ही, ध्यान रखेगा, AIFF एंडिपेंड फीफा की माननेता कब मिली, 1948 के अंदर रिकागनाइजड बाई फीफा इन 1948, हेटक्वाटर एजन नियो देगाई, आई अगली बात करते हैं, अगली बात ये है कि यह दुनिया, फीफा की बात करते हैं, तो फीफा कब इस्टेबलिश हुआ तो फीफा वोज इस्टेबलिश इन 1904, और ये दुनिया की वर्ल्ड की ध्यान रखेगा, सरवोच सासिये निकाय है, किसका फुटबॉल का, फुटबॉल का सबसे बड़ा निकाय है, ध्यान रखेगा, जिसमें 211 सदस्य हैं, भारत भी उनमें से एक है, इसका मुख्याले आपसे पूछा ज सकता है, हेड़ पाटर पूछा जा सकता है, ज्यूरिक स्विजर लैंड में इसका मुख्याले है, हेड़ पाटर है, आपको यह भी पता होना चाहिए, कि ज्यूरिक स्विजर लैंड के अंदर आता है, फीफा का जो अगला वर्ल्ड कप है, वो कतर के अंदर होना है, 2022 के अं आपको फीफा का एक वर्ल्ड कप भी देखने को मिलेगा कतर के अंदर अब बात करते हैं इंडिया के अंदर फीफा का और कोई टूनामेंट हुआ है तो ध्यान रखेगा अंदर 17 फुटवाल मेंस का वर्ल्ड कप 2017 के अंदर भारत में हुआ था भारत में ऐसा पहली बार 2017 में हुआ था ध्यान रखेगा जब अंदर 17 फुटवाल वर्ल्ड कप इंडिया में आयोजित हुआ और भारत ने पहली बार किसी फीफा टूनामेंट के अंदर पार्टिसिपेट किया और भारत ने इसके लिए कौलिफाई नहीं किया था पर ध्यान रखेगा जो होस्ट कंट्र होती है ध्यान रखेगा उसको आटोमेटिक क्या मिल जाता है इंट्रे मिल जाती है इसलिए ध्यान रखेगा फीफा का आयोजन भारत में हुआ और भारत ने उसमें पार्टिसिपेट किया और पूरे टूनामेंट में भारत की तरफ से मात एक गुल डागा था अब बुमें आउट मुमेंट फॉर इंडिया है यही यह थी आपकी जानकारी आपको अंडर 17 फीफा डॉल वर्ल्ड कप 2017 की और डेटेल चाहिए हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताईएगा मैं आपको बता दूगा यहर आपको मैं बता दूँ मेंस की क्लासेश चल रही है इरा इस्टिट करें थैंक यू थैंक यू वेरी मच्च